डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना न भूलें। धन्यवाद। Drishti IAS के audio article programme में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द हिंदू में छपे लेख the hint of a One Nation One NGO regime के सारांश पर आधारित है। इस आर्टिकल में टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। ये audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के राज व्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं, जिसका विषय है एक राष्ट्र एक एनजीओ के मायने।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
दरअसल हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा NGOs यानी गैर सरकारी संगठनों के संबंध में एक पब्लिक नोटिस जारी किया गया। इस नोटिस के माध्यम से उन गैर सरकारी संगठनों के registration की वैधता को 31 मार्च 2022 तक या उनके नवीनीकरण संबंधी आवेदन के निपटान की तारीख तक बढ़ाने का फैसला किया गया है, जिनके registration की मान्यता 29 सितंबर 2020 से 31 मार्च 2022 के बीच खत्म हो रही है। मगर मंत्रालय ने मदर टेरेसा द्वारा कोलकाता में स्थापित Missionaries of Charity के registration के नवीनीकरण संबंधी आवेदन को खारिज कर दिया। हालांकि कई पार्टियों और आलोचकों के विरोध के बाद आवेदन स्वीकार कर लिया गया और इसके registration की वैधता बरकरार रखी गई, मगर इससे एनजीओ के regulation से जुड़ी केंद्र सरकार की भूमिका चर्चा का विषय बन गई है। कई पत्रकारों और जानकारों ने एनजीओ पर केंद्र सरकार द्वारा इस कदर नियंत्रण की आलोचना की और कहा कि केंद्र सरकार का ये रवैया एक राष्ट्र एक एनजीओ की नीति की ओर इशारा कर रहा है। यही कारण है जिससे एक राष्ट्र एक एनजीओ का कॉन्सेप्ट उभर कर सामने आया है। एक राष्ट्र एक एनजीओ सिविल सेवा परीक्षा के लिहाज से भी बेहद खास है। लिहाजा इस audio article में हम इससे जुड़े उन सभी विषयों पर विस्तार से चर्चा करेंगे जो परीक्षा के हिसाब से महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले एक राष्ट्र एक एनजीओ के कॉन्सेप्ट को समझेंगे, साथ ही जानेंगे कि भारत में एनजीओ की स्थापना कैसे होती है, इसे कौन रेगुलेट करता है और इसके regulation से जुड़ा क्या कोई कानून है, अगर है तो वह कौन से कानून है। फिर एक राष्ट्र एक एनजीओ के फायदों और चिंताओं पर भी गौर करेंगे और आखिर में इन चिंताओं से निपटने के उपायों पर भी बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले जानते हैं एक राष्ट्र एक एनजीओ के कॉन्सेप्ट को। दरअसल एक राष्ट्र एक एनजीओ भारत के सभी NGOs को सिंगल regulation में लाने का कॉन्सेप्ट है। इसके तहत देश के भीतर स्थापित या कार्य कर रहे सभी एनजीओ के लिए एक जैसे कानूनों, नियमों, विनियमों और नीतियों आदि का निर्धारण किया जाएगा। इससे सरकार के लिए इन NGOs पर नजर बनाए रखना और इसे रेगुलेट करना आसान हो जाएगा।
आपको बता दें कि एनजीओ न सिर्फ देश के आर्थिक और सामाजिक विकास की प्रक्रिया में सहायक होते हैं, बल्कि लोकतांत्रिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देने और उसे बनाए रखने में भी अपना अहम योगदान देते हैं। ये गैर सरकारी संगठन होते हैं जो लाभ कमाने के मकसद से काम नहीं करते, बल्कि ये गरीबों का कल्याण, पर्यावरण की सुरक्षा, समाज से जुड़ी बुनियादी सुविधाओं और वंचित तबकों के विकास आदि विषयों में से कोई एक या एक से अधिक विषयों से जुड़े होते हैं। भारत में NGOs की भूमिका कई मायनों में खास है। ये भारत के विकास में अलग-अलग तरह से अपनी भूमिका निभाते हैं। ये एक तरफ शासन व्यवस्था में जिम्मेवारी, दक्षता व पारदर्शिता लाते हैं, तो दूसरी तरफ मानवाधिकार के रक्षक के तौर पर भी अपनी भूमिका अदा करते हैं। ये सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों को लागू करने में पूरक की भूमिका निभाते हैं। कई दूर दराज के इलाकों में जहां सरकार नहीं पहुंच पाती है, वहां पहुंचकर एक एनजीओ समावेशी विकास को सुनिश्चित करता है। NGOs सरकार द्वारा तय किए गए कानूनों के तहत स्थापित और नियंत्रित होते हैं, मगर खुद का संचालन सरकार से स्वतंत्र होकर करते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो संगठनों के कामों और काम करने के तरीकों पर सरकार का कोई विशेष नियंत्रण नहीं होता है। ये आमतौर पर गैर राज्य और गैर लाभकारी प्रकृति के होते हैं। अलग-अलग एनजीओ अलग-अलग नामों से जाने जाते हैं, मसलन सिविल सोसाइटी संगठन यानी सीएसओ, चैरिटेबल संगठन और स्वैच्छिक संगठन आदि। अगर स्थापना की बात करें तो ये सोसाइटी, ट्रस्ट और चैरिटेबल कंपनी आदि किसी भी रूप में रजिस्टर हो सकते हैं। भारत में इसके लिए मूलतः तीन अधिनियम, सोसाइटीज registration अधिनियम 1860, इंडियन ट्रस्ट अधिनियम 1882 और कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 8 मौजूद है। इनमें किसी भी अधिनियम के तहत ये स्थापित किए जा सकते हैं। इसके अलावा ये राज्यों के द्वारा बनाए गए कानून के तहत भी स्थापित किए जा सकते हैं। अब अगर इसके रेगुलेशन की बात करें तो विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम यानी FCRA और विदेशी विनिमय प्रबंधन अधिनियम यानी FEMA FEMA दो ऐसे महत्वपूर्ण कानून हैं जिनके माध्यम से इन्हें रेगुलेट किया जाता है। FCRA के तहत रेगुलेशन गृह मंत्रालय करता है, जबकि FEMA के तहत रेगुलेशन वित्त मंत्रालय करता है। इस प्रकार मौजूदा वक्त में NGOs को स्थापित और रेगुलेट करने में अलग-अलग कानूनों और विभागों की भूमिका होती है, जो न सिर्फ NGOs के संचालन में मुश्किलें खड़ी करती है, बल्कि सरकार द्वारा नीतियों और कानूनों को तय करना भी दुरूह बनाती है। लिहाजा कई जानकारों ने NGOs के registration और regulation के लिए एकीकृत कानून और विभाग की स्थापना पर जोर दिया है। एक राष्ट्र एक एनजीओ इस दिशा में फायदेमंद साबित हो सकता है। इसके अलावा भी एक राष्ट्र एक एनजीओ के कई और फायदे देखे जा सकते हैं।
तो आइए जानते हैं कि एक राष्ट्र एक एनजीओ के ऐसे कौन-कौन से फायदे हो सकते हैं। इसका सबसे अधिक फायदा खुद एनजीओ को होगा और संचालित करना पहले के मुकाबले अधिक आसान और पारदर्शी हो जाएगा। मौजूदा स्थिति ये है कि NGOs को विभिन्न कानूनों और विभागों द्वारा तय प्रावधानों के तहत कार्य करना पड़ता है। इससे NGOs का ज्यादातर वक्त कानूनी मसलों में ही निकल जाता है और मूल काम और मकसद पिछड़ जाते हैं। एक राष्ट्र एक एनजीओ के आने से इन NGOs को कानूनी दांवपेच से छुटकारा मिलेगा और कार्य करने की दक्षता में बढ़ोतरी होगी। इसका एक फायदा सरकार को भी होगा। दरअसल सरकार के लिए NGOs के संबंध में नियम, विनियम और कानून बनाना आसान हो जाएगा। अभी अलग-अलग कानून के तहत अलग-अलग तरीकों के NGOs होने के कारण इन्हें रेगुलेट करना और उन पर नजर रखना कठिन हो जाता है। इसके तीसरे फायदे के रूप में इससे भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाना आसान हो जाएगा। दरअसल कई NGO सरकारी सेवक, राजनीतिक पार्टियों और कॉरपोरेट्स घरानों आदि के अवैध धन को वैध करने के कामों में लिप्त पाए जाते हैं। इससे भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता है। तो एक राष्ट्र एक एनजीओ से इस पर अंकुश लगाना सुलभ हो जाएगा। अगला फायदा सामाजिक मोर्चे पर देखा जा सकता है। दरअसल कई NGOs अलग-अलग तरीकों से जबरन धर्मांतरण के कामों में लगे होते हैं। मसलन लोभ देकर, डराकर व गुमराह कर आदि माध्यमों से धर्मांतरण को बढ़ावा देते हैं। इससे सामाजिक सौहार्द खराब होता है और लोक व्यवस्था बिगड़ने का खतरा बना रहता है। बीते सालों में इसकी कई मिसालें देखने को मिली भी हैं। इसका एक फायदा शासन व्यवस्था के स्तर पर भी होगा। दरअसल कई NGO सरकार विरोधी और देश विरोधी ताकतों से चंदा लेकर सरकार और इसकी नीतियों व कार्यों के खिलाफ गलत अफवाह फैलाती हैं। इनका मकसद सामाजिक कल्याण करना नहीं होता, बल्कि ये राष्ट्र विरोधी कामों में ही लिप्त होती हैं। एक राष्ट्र एक एनजीओ के आने से इन पर लगाम लगाना आसान हो जाएगा। अब बात करते हैं एक और फायदे की, तो आखिरी फायदा मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने में भी होगा। असल में कई NGOs मनी लॉन्ड्रिंग के तहत धन पाने के स्रोत के तौर पर काम करते हैं और अवैध पैसों को अपने चैनलों के माध्यम से वैध बनाते हैं। इससे देश में पैरेलल मनी की समस्या उत्पन्न हो जाती है। एक राष्ट्र एक एनजीओ इन सभी से निपटने में कारगर साबित हो सकता है। हालांकि कई जानकारों ने एक राष्ट्र एक एनजीओ के संबंध में कुछ चिंताएं भी जाहिर की हैं। तो अब सवाल है कि एक राष्ट्र एक एनजीओ के कॉन्सेप्ट से जुड़ी आखिर वे कौन सी चिंताएं हैं जिनकी बात जानकार करते हैं। तो सबसे बड़ी चिंता है कि इससे NGOs की स्वतंत्रता प्रभावित हो सकती है। रेगुलेशन में केंद्रीकरण की प्रवृत्ति बढ़ने से NGOs राजनीतिक भेदभाव का शिकार हो सकते हैं। इससे इनके कामकाज प्रभावित हो सकते हैं। इसके अलावा एक चिंता छोटे NGOs से जुड़ी है। दरअसल एक राष्ट्र एक एनजीओ के कारण सभी NGOs के लिए नियम और प्रक्रिया एक जैसी हो जाएगी। ऐसी स्थिति में छोटे NGOs द्वारा सारे नियम व प्रक्रिया अपना पाना आसान नहीं होगा। इससे छोटे NGOs के अस्तित्व पर खतरा भी उत्पन्न हो सकता है। गौरतलब है कि छोटे NGOs बड़े NGOs के पूरक के रूप में काम करते हैं और वैसे दूर दराज के इलाकों को टारगेट करते हैं जहां बड़े NGOs नहीं पहुंच पाते। एक और चिंता ये है कि NGOs के रेगुलेशन में केंद्रीकरण बढ़ने से NGOs से जुड़े अधिकारियों और पदाधिकारियों की निजी जानकारियों पर सरकार द्वारा नजर रखना और आसान हो जाएगा। इसका सबसे बड़ा नुकसान ये होगा कि इससे योग्य और कर्मठ लोग NGOs से जुड़ने से कतराएंगे, अतः NGOs की काम करने की एफिशिएंसी कम हो सकती है। इसके अलावा कई जानकारों ने एक चिंता ये भी जाहिर की है कि अधिक केंद्रीकृत रेगुलेशन से NGOs की संरचना और कार्य प्रणाली में विखंडन का डर है, जिससे ये अपने मूल मकसद से भटक सकता है। इसलिए ऐसे में इसके लिए कुछ जरूरी उपाय करने की दरकार है। तो वो उपाय क्या हो सकते हैं या आगे की क्या राह हो सकती है, इस पर एक नजर डालते हैं। NGOs के registration और उसके नवीनीकरण के लिए सरकार को एक स्वायत्त संस्था का गठन करना चाहिए। इसका फायदा एक तरफ ये होगा कि NGOs राजनीति प्रेरित भेदभाव का शिकार से बच सकते हैं, तो दूसरा फायदा ये होगा कि ये सरकार से सीधे तौर पर टकराव से भी बच जाएगा। दरअसल मौजूदा स्थिति ये है कि किसी भी कारण से NGOs का registration कैंसिल होने की स्थिति में सीधा आरोप यही लगता है कि सरकार ने भेदभावपूर्ण तरीके से registration कैंसिल किया है। सरकार को NGOs के गैर मकसद के कार्यों से निपटने के लिए ऐसे नियम बिल्कुल नहीं अपनाने चाहिए जिससे सारे NGOs के वाजिब काम भी प्रभावित होने लगें। सरकार को इसके लिए फैसिलिटेटर की भूमिका में अधिक और रेगुलेटर की भूमिका में कम होना चाहिए। छोटे NGOs की वित्तीय स्थिति प्रभावित न हो, इसके लिए सरकार को अलग से फंड की व्यवस्था करनी चाहिए, क्योंकि छोटे NGOs न सिर्फ समावेशी सामाजिक विकास को बढ़ावा देते हैं बल्कि कई रिमोट इलाकों में रोजगार भी मुहैया कराते हैं। कुल मिलाकर सार ये है कि सिविल सोसाइटी संगठन न केवल समावेशी सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय विकास की गति को तेज करते हैं, बल्कि लोकतांत्रिक व्यवस्था को बनाए रखने में भी अपना योगदान देते हैं। तो आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल, एक राष्ट्र एक एनजीओ से आप क्या समझते हैं? एक राष्ट्र एक एनजीओ से सामाजिक और लोकतांत्रिक विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए।